Hey guys, welcome to my channel. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। शाहरुख खान ने 2023 पूरी तरीके से अपने नाम कर लिया है। तीन फिल्में सुपरहिट दे चुके हैं 2023 में, और शाहरुख खान की अब तक की जितने भी फिल्में सबसे ज्यादा कमाई है वो इसी साल में आई है दोस्तों। एक साल में तीन उनकी हाईएस्ट फिल्में हैं। नंबर वन पे जवान, नंबर दो पे पठान, नंबर तीन पे डंकी। यानी शाहरुख खान ने अपने पूरी कैरियर में जितने भी उनके फिल्मों ने बिजनेस किया था वर्ल्ड वाइड, वो एक ही साल में सारे फिल्मों से आगे निकल गई है। ये तीनों फिल्म मिला के दोस्तों सभी फिल्मों को बीट कर दी है वर्ल्ड वाइड। इसी के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो सैटरडे को तीन करोड़ नब्बे लाख डंकी ने कमाया और टोटल 215 करोड़ प्लस हो चुका है इंडिया से, और वर्ल्ड वाइड 436 करोड़ 40 लाख ये फिल्म कमा चुकी है। 22.25 मिलियन डॉलर यानी कि 185 करोड़ ये फिल्म ओवरसीज से कमा चुकी है। इस वीडियो में हम बात करेंगे शाहरुख खान की टॉप छह फिल्में, टॉप की उनकी पांच से छह फिल्में, छह फिल्में पकड़ लेते हैं जो सबसे ज्यादा वर्ल्ड वाइड बिजनेस की है, चाहे वो इस साल आई हो या फिर किसी भी साल में आई हो। तो बात करते हैं नंबर वन पे शाहरुख खान की जवान है। जवान जो कि इसी साल रिलीज हुई, माफ कीजिएगा पिछले साल रिलीज हुई 2023 में, क्योंकि <laughs> ये नया साल में हम आ गए हैं, लेकिन आदत वही है हमारी पुरानी अभी भी 2023 वाली। तो 2023 में शाहरुख खान की तीन फिल्म आई और टॉप पे उनकी सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्म बन गई है जवान, 1160 करोड़ प्लस। लेकिन ये ओरिजिनल हिंदी लैंग्वेज में नहीं है, ये तमिल, तेलुगु और हिंदी मिला के 1160 करोड़ है वर्ल्ड वाइड। हिंदी से तो 1000 करोड़ पार है ही, ये तो आप सभी जानते हैं। दूसरे नंबर पे पठान है, 1050 करोड़, इसमें भी हिंदी, तमिल और तेलुगु ऐड है। तो 1050 करोड़ हिंदी से ये भी फिल्म 1000 करोड़ प्लस की है पठान। और तीसरे नंबर पे शाहरुख खान की कौन सी फिल्म है आप अंदाजा लगा सकते हैं? Dilwale, happy new year, Chennai express. तीसरे नंबर पे दोस्तों डंकी आ चुकी है। तीसरे नंबर पे शाहरुख खान की डंकी आ चुकी है, 436 करोड़ ये फिल्म कमा चुकी है और हम उम्मीद करेंगे कि 450 करोड़ प्लस ये फिल्म जाएगी। ये तीसरे नंबर पे आ गई है। चौथे नंबर पे चेन्नई एक्सप्रेस है, 423 करोड़ वर्ल्ड वाइड। और पांचवें नंबर पे हैप्पी न्यू ईयर है, 408 करोड़। और छठे नंबर पे दिलवाले है, 376 करोड़। अगर आप पठान, जवान और डंकी को निकाल दें तो सबसे ज्यादा कमाने वाली शाहरुख खान की फिल्म थी चेन्नई एक्सप्रेस, 423 करोड़, नंबर वन थी। नंबर दो पे हैप्पी न्यू ईयर थी 408 करोड़, नौ, नंबर तीन पे दिलवाले थी 376 करोड़। लेकिन इसी साल शाहरुख खान ने सारा पैराग्राफ बदल दिया है, सब कुछ बदल दिया है, नक्शा ही चेंज कर दिया है। एक साल में तीन फिल्में और तीनों ही टॉप शाहरुख खान की कैरियर की, तीनों ही टॉप। नंबर वन जवान 1060, ग्यारह सौ साठ, नंबर दो पठान एक हजार पचास, नंबर तीन डंकी जो चार सौ छत्तीस कर चुकी है और हम उम्मीद कर रहे हैं कि चार सौ पचास, चार सौ साठ करोड़ ये जाएगी। क्या पाँच सौ करोड़ करेगी दोस्तों? अगले वीडियो में बात करेंगे। और जो कि तीसरे नंबर पे डंकी के आने से पहले चेन्नई एक्सप्रेस थी चार सौ तेईस करोड़, उसको बीट कर दिया है डंकी ने। अगर हम बात करें दो हज़ार तेईस में शाहरुख खान की फिल्म के बारे में ये बात थी, लेकिन अगर टॉप फिल्मों के बारे में बात करें दो हज़ार तेईस की तो वर्ल्ड वाइड तो नंबर वन जवान है, नंबर दो पठान है, नंबर तीन एनिमल है, नंबर चार गदर टू है, नंबर पांच टाइगर थ्री है, चार सौ छियासठ करोड़ टाइगर थ्री ने कमाया था तमिल तेलुगु हिंदी मिला के वर्ल्ड वाइड। नंबर छह पे डंकी है जो कि चार सौ पचास प्लस जाएगी वर्ल्ड वाइड दोस्तों। अगर हम ओवरसीज के बारे में बात करें सिर्फ दो हज़ार तेईस की तो Pathaan number one, Jawan number one, Pathaan number दो, एनिमल नंबर तीन और डंकी नंबर चार। तो ये है दोस्तों हिसाब किताब। और डंकी को जो लोग फीका समझ रहे थे, शाहरुख खान की थर्ड हाईएस्ट ग्रोजर फिल्म है। तो आप अंदाजा लगाएं कि दो हज़ार तेईस किस तरह से शाहरुख खान ने अपने नाम कर लिया है। तो आप कमेंट करके बताएं कि आप कितना हैप्पी हुए और देखते रहें FF news. Take care.